बम बम bholenath, जय महादेव, जय शिव शंकर bholenath कैलाशवासी भूतनाथ, भक्तों का भला करने वाले सबसे बड़े देव महादेव। देखिए दीपक के फूल में किस प्रकार से भगवान bholenath की प्रसन्नता, उनका आशीर्वाद कैसे प्राप्त हो रहा है भक्तजनों को। उनके ऊपर चढ़ाए जाने वाले सबसे प्रिय जो पत्र कहे जाते हैं बिल्वपत्र, वही बेलपत्र यहाँ पर आपको दीपक के फूल में नजर आ रहे हैं। बेलपत्र की आकृति जैसे होती है, तीन पंखुड़ियाँ एक साथ, तीन पत्ते एक साथ उस टहनी पर होते हैं। तो ये वो बेलपत्र है जो भगवान के आशीर्वाद को दर्शा रहा है। बेलपत्र के बहुत सारे फायदे होते हैं भगवान bholenath पर चढ़ाने के। यदि आपके परिवार के अंदर कष्ट क्लेश है, पति पत्नी में प्रेम संबंध यदि बिगड़ गए हैं, तो बेलपत्र पर यदि पति पत्नी को मनाना चाहता है, उसे प्रसन्न करना चाहता है, संबंध प्रगाढ़ बनाना चाहता है, तो उसका नाम लिखकर शिवलिंग पर उसे उल्टा चढ़ाए और साथ में जल के अंदर दूध और शहद के साथ कुछ शर्करा चढ़ा करके भगवान bholenath पर सोमवार को चढ़ाए तो बहुत ज़्यादा अच्छा फल होगा और परिवार के अंदर संबंध भी अच्छे बनेंगे, पति पत्नी की मधुरता बनी रहेगी। ऐसे ही शिवलिंग पर चढ़ाए गए यदि बेलपत्र को कोई व्यक्ति घर ला करके खाता है तो उससे शरीर में बढ़ने वाली गर्मी भी दूर हो जाती है। शिवलिंग पर यदि पांच बेलपत्र चढ़ाएं तो आपकी मनोकामनाएं सिद्ध होती हैं, समस्याएं दूर होती हैं और भक्तों को कभी पैसे से संबंधित कोई समस्या नहीं सहनी पड़ती। बेलपत्र को तिजोरी में यदि रखते हैं तो उससे बहुत ज़्यादा बरकत आती है। ऐसे ही दीपक में बनने वाले जो ये फूल हैं, इनसे भी उसी प्रकार बिल्व पत्र वाला ही फायदा लिया जा सकता है। दीपक में बनने वाले फूल को कैसे संभालें, कैसे इसका उपयोग करें, इससे संबंधित भी वीडियो हमारे चैनल पर उपलब्ध है, जिसमें बनने वाले फूल से ग्यारह फायदे उसमें बताए गए हैं, किस प्रकार से आप ले सकते हैं, चाहे वो नौकरी में हो या मकान दुकान में हो, बिजनेस में हो, व्यापार में हो या आपकी दुकान में, या आपके इंटरव्यू के समय आप कैसे इस दीपक के फूल का इस्तेमाल करेंगे, जो कि भगवान के आशीर्वाद से परिपूर्ण होता है। बेलपत्र का इस्तेमाल किया जा सकता है। गाढ़ा बनाकर पीने से रक्त संचार अच्छा होता है, दिल मजबूत होता है, हृदय यदि मजबूत होगा तो हार्ट अटैक का भी खतरा कम हो जाता है। इसकी पत्तियों का रस पीने से श्वास संबंधी रोग भी खत्म हो जाते हैं। इस प्रकार से आपके स्वास्थ्य लाभ और आपको धन लाभ पहुंचाने के लिए बहुत से ऐसे सरल उपाय BABA KA AASHIRWAD SPM channel पर उपलब्ध हैं, जिनसे आप फ़ायदा ले सकते हैं। भगवान bholenath की भक्ति करते रहिए और अपने दीपक के अंदर बनने वाले फूल में कैसे उनका आशीर्वाद आपको प्राप्त होगा, उसके लिए चैनल पर दीपक से बनी जो अन्य वीडियोज़ हैं उनसे भी आप लाभ ले सकते हैं। कैसे गणपति जी बनते हैं, कैसे माँ पार्वती की कमल नयन बनते हैं, कैसे भगवान bholenath की जटाएं बनती हैं। जय bholenath.